इसे ऐसा कहे जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 16 दिसंबर विश्वास की घोषना मैं घोषना करता हूं कि मैं विशेश, असदारन और आलोकिक हूं मैं घोषना करता हूं कि मैं एक चंगा करने वाली के रूप में रहता हूं मैं अपने आसपास के लोगों की जरुरतों के प्रती सम्वेंदन शीर हूँ मैं गिरे होई को उठाता हूँ, तूटे होई को पुनस्तापित करता हूँ और निराश लोगों को पुरुसाहित करता हूँ मैं करोना और दया से भरा हुआ हूँ मैं सिर्फ एक चमतकार के तलाश नहीं करूँगा बलके दूसरों के लिए मैं जहां भी जाओंगा इश्वर के प्यार और दया को दिखा कर किसी का चमतकार बनूँगा यह मेरी घोशना है दीविय स्वस्ती के स्विकार रोकित प्रभू ने अपने दूतों को मुझ पर अधीका रखने की आग्या दी है कोई भी चीज मुझे किसी भी तरह से नुकसा नहीं पहुचा सकती मैं हर तरफ से प्रमेश्वर के अच्छाई से गिरावा हूँ मैं हर प्रकार की बुराई से सुरक्षित हूँ और मैं उन चीजों से अप्रभावित हूँ जो सामन्य मनिश्यों को मारती है आमेन मेरे पास वो होगा जो मैं कहूंगा येश्यो के नाम में मैं मजबूत हूँ मैं स्वस्थ हूँ मैं धन्य हूँ मैं धनी हूँ मैं शक्तिशाली हूँ, मैं अभिशिक्त हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं इश्वर का प्रिया हूँ, मैं इश्वर और मानवजाती का क्रिपा पात रहूँ, मैं वहीं बोलता हूँ जो मैं देखना चाता हूँ, न की जो मैं देखता हूँ, मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अ पुड़ाफे मेवी में ताजा और फलता-फुलता रहूंगा, मेरा पत्ता मुर जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वो यशू की नाम में समिर्द होता है, चीजे हमेशा मेरे लिए यशू की नाम में काम कर रही है, मैं मसिहय यशू में हर और आदम्यतिक आशिरवात का प्राप्त करता हूँ, मैं एक आत्मा हूँ, मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है, मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक बोतिक शरीर में रहते हैं, मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है, मेरा अंतर्मन सुनता है, प्राप्त करता है और मे मेरा शरीर पालन करता है येश्यू के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ इश्वर का विनाशी जीवन मेरी जीवन में हमेशा स्पस्ट और व्यक्त होता है मैं अपने शरीर के हर विवरन के लिए जीवन बोलता हूँ मैं अपने मनोभाव से बात करता हूँ परिपुर् मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ, मैं अपने फेफडों और उतकों से सामन्य वेंटिलेशन और परफिशन अनुपाद बनाये रखने के लिए बात करता हूँ, मैं अपनी किड्नी लीवर और अगनशायों को पुरनाता बोलता हूँ, मेरी खून की हर कोशिका में जीवन है, मेरी हड्डिया जोड और काटिले सरेखित मजगुत और डिड़ है, मेरी पूरे उपरे और नीचले आंग उतकुरुश रूप से कार्य करते है, मेरी आखे सपच्ट रूप से और पुरी तरह से देखती है, और मेरे कान काम करते है बहतरीन, मेरी तवचा एक आत्मसूरी जबडी की हड्या और तंत्री का और रक्त की आपूर्दी सभी स्वस्त मजबूत और परिपुर्ण है, मेरी सभी हार्मोन और नेरोकेमिकल ट्रांस्मीटर एक दुसरे के साथ पुर्र सामजाई में है और अपने कारियों को सामन्य रूप से निश्पादित कर मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी खात पदार्तों को पचाने अफशोशित करने और आत्मसात करने में सक्षम है और चाया पची अफशित उत्पाद नीमित रूप से उसरजित होते हैं में खानी तकनीग मीडिया शितलता गपशप आलस अधिक्री सुस्ती और बादिय कारी खरीदारी में सबी प्रकार के व्यस्नों शराब निकोटिन ड्रक्स दिव्य धातुपान अत्यादिक भोग को कैद करता हूं और मसीहा की आग्या करिता में लेता हूं जैसे येशु वैसे ही मैं इश्वन ने जो कुछ भी बनाया है वो मेरे लिए जीवन और चंगाई है इसलिए खात पदार तो धूल जानवरों आदे अलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है इश्वन ने मुझे इन सारे चीज़ों पर अधिकार दिया है मेरा प्रजनन तंत्र प्रयात मात्र में और अच्छी गतिशलता वाले शुकरनाओं का उत्पादन और जमा कर र जनम तक ब्रून के रक्षा और पोशन कर रहा है मेरी शरीर का हर अंग हर कोशी का पुर्णता में कारिय करता है जिसके लिए इश्वन ने इसे कारिय करने के लिए बनाया है और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विकृति को येश्व के नाम पर मना करता पूत्र इश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है कि मैं जानता हूं, आमेन